मैं थोड़े दिन पाइला है 36 गाड़ गाया था वहाँ पर से वाहिनाक सालवात के कुछ नहीं है वहाँ के लोग इतने गरीब है कि चावल को पानी में दूबा के खाते है गरीब लोग लगता है इसने 36 गाड़ देखा ही नहीं है अब बबा को मिलवाते हैं नहीं 36 गड़ से जै जोहार कका देश के सबसे प्रकतीशील राज से आने के बाद भी हम ऐसे ही हाँच जोड़कर आपको नमस्ते कर रहे हैं क्योंकि हमारे संसकार हमें यहीं सिखाते हैं आपने कहा कि वहां के लोग गरीवी में चावल को पानी और डुबा कर खाते हैं उसे बोरे बासी कहा जाता है और गरीवी में नहीं बलकि खुद को एक अच्छी सेहत देनी के लिए उसे खाया जाता है आपके अमेरिका नहीं यह रिसर्ज की है कि बोरे बासी खाने से ब्लड प्रेशर ठीक रहता है और गर्मी में लू भी नहीं लगती इतना ही नहीं हमारे 36 गड़ के सरगुजा जिले की रामगड़ की पहाड़ियों में सीता बेंगरा गुफा में दुनिया की सबसे पुरानी नाटेशाला मिली है इंदरा कला संगीत विश्विद्याले देश का एक मातर आसा विश्विद्याले है जो 36 गड़ में है जिस जाज में आप घूम रहे हैं, वो सकता इसका लोहा भी 36 गड़ से आया हो धान का कटोरा कहा जाने वाला हमारा 36 गड़ देश का सबसे बड़ा धान उत्पादक राज्य है पूरी दुनिया में सबसे महंगा फैबरिक रेशम का होता है आपको बता दूँ कि 36 गड़ में ही उसका उत्पादन होता है इस रो जैसे स्पेश रिसर्च सेंटर में 36 गड़ के युवा काम कर रहे हैं और एक बात सिर्फ भारत ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में पूजे जाने वाले भगवान श्री राम की मा कौशल्या 36 गड़ की थी एतनी सारी खूबियों के बाद भी हम शेखी नहीं भगारते बलकि हाथ जोड़का सभी से कहते हैं जै जोहार शत्युगड़ के बारे में इनकी नॉलेज अगर पूरी नहीं हुई हो तो सुमन पांड़ जी का नंबर मैंने देदूंगा बात करवा देना और नमस्ते